सभी छात्रों को नमस्कार। आरबीएस डिग्री कॉलेज मेजा खास के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे सभी छात्रों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। छात्रों, आज जो है B.Sc Ag 4th semester के जो है छात्रों के लिए जो है हम नया टॉपिक जो है लेकर आए हुए हैं। जो हमारा सब्जेक्ट है छात्रों जो है वो क्या कहते हैं problematic soil and their management जो है। इसमें जो हमारा टॉपिक है जो है distribution of waste land and problem in, uh, soil in India जो है, इसके विषय में हम छात्रों जो है आज हम आपको अध्ययन करवाएंगे जो है। ठीक है, आगे चलते हैं। भारत विश्व की जनसंख्या का 16% हिस्सा रखता है, जबकि इसकी भूमि विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्र का केवल दो ही प्रतिशत जो है खेती के लिए किसान जो है अपना उपयोग कर रहे हैं और फसल को उगा रहे हैं। और जो भी, आ, ज़मीनें बची हुई हैं वो क्या कहते हैं वेस्ट हैं, जो कि उसका कोई उत्पादन नहीं कर सकते हैं आप, उसे किसी उपयोग में नहीं ले सकते हैं आप जो है, क्योंकि वो कई जो है गलियों और क्या कहते हैं वहाँ पे जलों के एकत्र होने से जो है वो लैंड जो है आज जो है काफ़ी बेकार पड़ी हुई है छात्रों जो है। ठीक है, आगे चलते हैं। स्वाभाविक रूप से भूमि पर दबाव अक्सर इसकी वहन क्षमता से अधिक होता जा रहा है, जिसके द्वारा जो है मिट्टी जो है खराब हो जा रही है। फिर उसके बाद भारत में उत्पादक भूमि, विशेष रूप से कृषि भूमि, विभिन्न स्तर के क्षरण का निरंतर प्रक्रिया में है और तेजी से बंजर भूमि में बदली जा रही हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारी कृषि योग्य, अ, भूमि है वो जो है धीरे-धीरे जो है बंजर होती चली जा रही है, जो कि ये प्रक्रिया सबसे ज़्यादा जो है क्षरण के द्वारा जो है प्रभावित हो रही है। ठीक है, आगे चलते हैं। इन जमीनों में लगभग 50% जमीनें ऐसी गैर वन भूमि में हैं जिनका उचित उपचार करने पर उन्हें फिर से उपजाऊ बनाया जा सकता है। मतलब कहने का अर्थ ये है कि जो हमारी ज़मीनें हैं, जो लगभग 50% जो हमारी ज़मीनें हैं, उनमें जो है कुछ ऐसे जो है क्या कहते हैं इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाएं या उर्वरक यूज किए जाएं जिसके द्वारा वो ज़मीन को जो है फिर से उपजाऊ बनाया जा सकता है छात्रों, जिस पे क्या कहते हैं वृक्षों का आवरण नहीं है और घास फूस नहीं है, वहाँ पे उस ज़मीन को जो है कुछ कृषि कार्य अच्छे तरीके से करने पर जो है वो ज़मीन को फिर से उपजाऊ बनाई जा सकती है। ठीक है, आगे यह असुरक्षित गैर वन भूमि थी जिस पर मुख्य रूप से जबरदस्त जैविक दबाव के कारण सबसे अधिक गिरावट आई है। भारत में लगभग seven six point seven eight million hectare one क्षेत्र हैं, जो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का तेईस पॉइंट थर्टी सिक्स प्रतिशत विश्व में वन की औसत प्रति व्यक्ति उपलब्धता 0.8 हेक्टेयर है और भारत के लिए यह 0.08 हेक्टेयर के करीब जो है रखा गया है जो है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारी कृषि योग्य जो ज़मीन है वो जो है केवल हमारे प्रति व्यक्ति जो एक उपलब्धता बताई गई है वो हमारी 0.8 हेक्टेयर बताई गई है और भारत में जो उपलब्धता बताई गई है वो 0.08 हेक्टेयर बताई गई है जो है, जो हमारी कृषि योग्य जो है ज़मीनें पाई जा रही हैं प्रॉपर जो है, जिसमें हमारे किसान भाई जो है खेती कर रहे हैं, अनाज उत्पादन कर रहे हैं और उन्हें क्या करके जो है अपने जीवन यापन को जो है वो आगे बढ़ा रहे हैं जो है। ठीक है, आगे भूमि प्रणालियों को इस प्रकार वर्गीकृत किया गया है। जो पहला हमारा है फसल भूमि के द्वारा जो है उन्हें वर्गीकृत किया गया है, बंजर भूमि में वर्गीकृत किया गया है, फिर उसके बाद गीली भूमि में उसे वर्गीकृत किया गया है, फिर जहाँ पे शुष्क ड्राई मतलब जहाँ पे जो है बारिश नहीं होती है वहाँ पे जो है क्या कहते हैं उसे वर्गीकृत किया गया है। रेंज भूमि जो है जहाँ पे जो है ज़्यादा ये रेतीली और ये कंकड़ वाली जो भूमि पाई जाती है वो उसमें डिवाइड किया गया है। जहाँ पे घास की भूमि है उसको वर्गीकृत किया गया है। बर्फीली भूमि हो गई, बंजर भूमि हो गई, जो कि इन सब जो भूमि हमारी है उन्हें वर्गीकृत किया गया है अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग शब्दावली से जो है। ठीक है, आगे चलते हैं। बंजर भूमि, बंजर भूमि वह भूमि है जो या तो खेती के लिए उपलब्ध नहीं है या किसी कारणवश खेती के बिना छोड़ दी जाती है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि बंजर भूमि वह होती है जहाँ पे आप कोई भी फसल को आप उगा नहीं सकते हैं और वो ज़मीन ऐसी ही पड़ी रहती है खराब जो है, फिर उसे किसी भी उपयोग में लाया नहीं जा सकता है। मगर अगर वहाँ पे अगर क्या कहते हैं उस लैंड में जो है समतलीकरण करके कुछ उसमें जो है कृषि कार्य को संपन्न करके जो है आप उस ज़मीन को जो है उपजाऊ बना सकते हैं जो है, मगर उसमें मेहनत आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी और मजदूरों को जो है खर्च ज़्यादा देना पड़ेगा। इस वजह से जो है वो ज़मीनें आज पड़ी हुई हैं जो है। ठीक है, आगे जो ये ज़मीनें जो पारिस्थितिकी रूप से अस्थिर हैं, जिनकी ऊपरी मिट्टी लगभग पूरी तरह से नष्ट हो गई है, जिन्होंने अधिकांश पौधों, वार्षिक फसलों, पेड़ों दोनों के जड़ के क्षेत्र या विकास में विषाक्तता विकसित की गई है या हुई है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारी ऊपर की जो सरफेस है, मिट्टी है, वो इस तरीके से क्षति हो रही है जो बंजर भूमि की ओर जो है वो एक तरीके से विस्तार कर रहा है, वो धीरे-धीरे ऐसे तरीके से बढ़ रहा है जो है कि आगे चल के जो है काफ़ी ज़मीनें जो है हमारी बंजर हो जाएंगी और हमें अन्य उत्पादन करने के लिए समस्याओं के जो है झेलना पड़ेगा जो है। ठीक है, आगे जो है इसमें जो है पौधों को, वार्षिक फसलों को, पेड़ों को जो है जड़ों के द्वारा जो है उस ज़मीन को आप संरक्षित कर सकते हैं, क्योंकि अगर वहाँ पे पौधे हैं, घास फूस हैं, तो वहाँ की मिट्टी की जो ऊपरी परत है वो क्षरण होके कहीं दूसरी जगह नहीं जाएगी। जब वहाँ दूसरी जगह नहीं जाएगी तो वहाँ की मिट्टी जो है उपजाऊ बनी रहेगी, वो कृषि के लिए जो है एक तरीके से उपयोग में आ सकती है छात्र जो है। ठीक है, फिर उसके बाद बंजर भूमि में जो शामिल होते हैं, जो एक वर्गीकृत किया गया है या क्लासिफिकेशन किया गया है, वो हम आपको बतला रहे हैं। जो पहला हमारा है नष्ट हुए वन, जैसे अगर पेड़ पौधों को जो है काट दिया जा रहा है, पहाड़ों को जो है तोड़ के जो है वहाँ से पत्थरों को निकाल दिया जा रहा है, उसके बाद जो वन है वो नष्ट हो रहे हैं, जो कि बंजर होने का सबसे बड़ा जो है कारण जो वनों को कटाई है, वो उसके द्वारा जो है एक तरीके से देखा जाए जो है वनों का अगर कटाई होना स्टार्ट जो अगर तीव्र से चल रहा है जो है, तो वहाँ के मिट्टी जो है धीरे धीरे क्षरण के द्वारा जो है बंजर होती चली जा रही है। ठीक है, आगे जो है अत्यधिक चराई वाले चारागाह, जहाँ पे जिस भूमि में जहाँ पे घास फूस पेड़ पौधे ज़्यादा उगे हुए हैं, अगर वहाँ पे पशुओं और जानवरों के द्वारा अगर गहन चराई कर दिया जाए तो वहाँ की मिट्टी भी जो है धीरे धीरे बंजर होती जा रही है, वेस्ट होती जा रही है जो है। ठीक है, आगे जो है सूखाग्रस्त चारागाह, जहाँ पे पानी की असुविधा है वहाँ पे सूखाग्रस्त चारागाह बनाया जाता है। फिर वो भी धीरे धीरे मिट्टी जो है क्या कहते हैं वहाँ पे जब जानवरों के पैरों के द्वारा जो है मिट्टी कुछ कट के कहीं दूसरी जगह चली जाती है तो वो भी मिट्टी जो है धीरे धीरे क्या कहते हैं बंजर होती चली जाती है जो है। ठीक है, आगे चलते हैं।
अपर्दित घाटियाँ, अपर्दित घाटियों का मतलब ये है छात्रों जो है कि जो घाटियाँ ऐसी हैं जो है जो कि कटावनुमा जो है मिट्टियाँ कट के एक स्थान से दूसरी स्थान चली जाती हैं, तो वहाँ की मिट्टी जो उपजाऊ होती है वो धीरे धीरे नष्ट होती रहती हैं जो है, उससे जो है बचाया जाए तो बंजर भूमि होने में जो है बहुत ही क्या कहते हैं कम क्या कहते हैं जो लैंड वहाँ पे है वो एक तरीके से सुरक्षित रहेगा। फिर उसके बाद पहाड़ी ढलान हो गया, जिसके द्वारा ढलानों के द्वारा जो है बंजर भूमि में परिवर्तित हो रहे हैं कुछ इंडिया के जो सॉइल हैं या भूमि हैं। फिर उसके बाद जलयुक्त दलदली भूमि, जहाँ पे पानी की सबसे ज़्यादा मात्रा पाई जा रही है वहाँ पे दलदली भूमि के द्वारा जो है आ, मिट्टी जो है एक तरीके से जो है बंजर हो रही है। फिर बंजर भूमि, बंजर भूमि एक तरीके से जो उस पर आप किसी भी फसल की आप खेती नहीं कर सकते हैं, ना तो वहाँ पे पेड़ पौधे उग सकते हैं। अगर बंजर भूमि में अगर कोई पौधा उगता है तो वो है बबूल हो गया, नागफनी का पौधा हो गया, क्योंकि उन्हें क्या कहते हैं वो लवणी और अम्लीय चीज़ को जो है वो शोषित करते हैं जो है, वो धीरे धीरे उनका विस्तार होने की वजह से ये बंजर ज़मीनों में जो है परिवर्तित होते रहते हैं। फिर उसके बाद इसको जो है एक तरीके से इस परिभाषा के अनुसार बंजर भूमि को दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। जो पहला हमारा है कृषि योग्य बंजर भूमि और उसके बाद अकृषि योग्य बंजर भूमि, दो प्रकार में इसे डिवाइड किया गया है। जो पहला हमारा है कृषि योग्य, कृषि योग्य श्रेणी में सभी संभावित बंजर भूमि क्षेत्र शामिल हैं जिन्हें वनस्पति के अंतर्गत लाया जा सकता है। दूसरी ओर अकृषि योग्य बंजर भूमि वे भूमि हैं जिन्हें वनस्पति आवरण के लिए विकसित नहीं किया जा सकता है। दूसरे शब्दों में वह भूमि जो बंजर है और जिसका उपयोग किसी उत्पादक उपयोग में नहीं किया जा सकता है, जैसे कि कृषि और वन क्षेत्र, अकृषि योग्य बंजर भूमि जो है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जहाँ पे अगर वनस्पतियां हैं तो वहाँ पे जो हमारी भूमि है वो सुरक्षित रहेगी, और जहाँ पे वनस्पतियों का आवरण नहीं है वहाँ पे जो है हमारी जो भूमि है वो क्या कहते हैं खराब होती चली जाएंगी, बंजर होती चली जाएंगी जो है, जो कि कृषि योग के लिए जरूरी और वो क्या कहते हैं वेस्ट होते हैं जो है। ठीक है, आगे बंजर भूमि की प्रमुख श्रेणियों में जैसे पहला जो हमारा आता है जो है ऊबड़ खाबड़ या भुरभुरी भूमि, फिर उसके बाद झाड़ सहित या बिना झाड़ वाली भूमि, फिर जलयुक्त भूमि या दलदली भूमि, फिर उसके बाद मृदा लवणता क्षारीयता वाली भूमि जो है, फिर स्थानांतरित कृषि की भूमि, फिर अल्प उपयोगी निम्नकृत अधिकृत वन, वन भूमि, फिर उसके बाद क्या कहते हैं, निम्नकृत चारागाह, चारागाह भूमि जो है, वृक्षारोपण फसलों की खराब भूमि जो है, फिर मरुस्थली रेत या तटीय रेत, फिर खनन या औद्योगिक बंजर भूमि, फिर चट्टानी पथरीले कचरे वाली बंजर भूमि, फिर खड़ी ढलान वाली भूमि जो है, बर्फ से ढकी हुई भूमि। ये सारी जो पॉइंट है छात्रों जो है, ये एक तरीके से जो है किसी भी अच्छी मिट्टी को ये बंजर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। अगर उसे सही तरीके से अगर प्रबंधन किया जाए तो ये ज़मीन जो है एक तरीके से सुरक्षित रहेंगी और कृषि योग्य रहेंगी जो है। ठीक है, आगे चलते हैं। ऊबड़ खाबड़ भूमि जो है, नालियां स्थानीकृत सतही अपवाह का परिणाम है जो भुरभुरी असंगठित सामग्री को प्रभावित करती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप बोधगम्य चैनलों का निर्माण होता है, जिसके परिणाम स्वरूप तीन मीटर से अधिकतम गहराई वाला लहरदार भूभाग बनता रहता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारा ऊबड़ खाबड़ जो भूमि है वहाँ पे जो हमारा क्षरण होता है वो तीन मीटर क्या कहते हैं उसका जो साइज होता है, जहाँ पे कटान होता है नालियों का जो है ऊबड़ खाबड़, वहाँ पे इस तरीके से जो है भूमि हमारी जो है बंजर होती चली जा रही है। फिर उसके बाद वे अत्यधिक भूमि विच्छेदन का पहला चरण है, जिसके बाद इसकी नेटवर्किंग होती है, जिससे बंजर भूमि का विकास होता है। भूमि की श्रेणी सह रवयुक्त भूमि है। इस श्रेणी में गहरे जलोढ़ में एक दूसरे के समानांतर चलने वाली नालियों की प्रणाली शामिल है और आसपास की टेबल भूमि की तुलना में बहुत ही नीचे बहती हुई पास की नदी में प्रवेश करती हैं, जैसे कि कई नदियों के पाठ्यक्रम में ये चीज़ें पाया गया है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि अगर कोई हमारी छोटी जो है अवनालिका अगर कटाव या क्षरण के द्वारा जो है अगर वो नालिका बनी हुई है जो है, तो वहाँ की जो मृदा है वो धीरे धीरे कटाव करके जो है वो एक बड़े नदियों में जो है शामिल हो जाती हैं, जिससे वहाँ की जो भूमि है वो धीरे धीरे जो है बंजर होती चली जाती है जो है, जो कि उसका विस्तार धीरे धीरे बहुत धीमी गति से जो है वो धीमी गति से जो है अपना स्टार्टिंग करते हैं। उसके बाद आगे चल के वो जो है इतना बड़ा रूप ले लेती हैं कि वो बड़ी नदियों में मिलने के बाद वहाँ से उनका जो है अस्तित्व खत्म हो जाता है, जिससे उनकी जो उपजाऊ मिट्टी है, जो ऊपरी हमारी परत है, वो फिर दोबारा हमें नहीं मिलती है। ठीक है छात्रों, आगे चलते हैं।
प्रबंध जो है, मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि हम बंजर भूमियों को किस तरीके प्रबंध करें जो है कि हमारी जो मिट्टी है वो खराब ना हो जो है। जैसे नालियों के ढलान को आसान करके सतह के प्रवाह की जांच करके कटाव को रोकने की आवश्यकता उत्पन्न होती है। मतलब जो हमारी नालियां हैं वो जो है उनकी दिशाओं को आप विपरीत करेंगे जो है तो जो हमारी ऊपर की मिट्टी है या ऊपरी सतह है वो हमारी सुरक्षित रहेगी जो है। ठीक है, आगे जो है कटाव के वर्तमान दर को स्थिर करने के लिए बीहड़ों को वनीकरण और बागवानी कार्यक्रम के तहत रखा जाना चाहिए। अगर हम अपने उपजाऊ ज़मीन को अगर संरक्षित करना चाहते हैं जो है तो हमें वानिकीकरण करना पड़ेगा और बागवानों को लगाना पड़ेगा और वहाँ पे जो भी पौधे जो है लगाए जाएं उन्हें कभी काटना न जाए। तो इस वजह से वहाँ पे ज़मीन हमारी जो है अच्छे तरीके से सुरक्षित रहती है जो है, जो कि ये प्रबंधन के जो है शामिल किया गया है। अगर इसे, अगर इसके विपरीत अगर चला जाए जो है छात्रों कि यह बागवानी ना हो और वहाँ पे वनों का विस्तार ना हो, तो वो भी जो है सीधे सीधे लैंड जो है धीरे धीरे बंजर की ओर जो है अग्रसर रहेगी जो है, और उसके बाद आगे चल के जो है वो ज़मीन किसी लायक नहीं रह जाती है जो है। ठीक है, आगे चलते हैं। स्थानीय रूप से उपलब्ध चट्टान संरचना का उपयोग करके नालों को बंद करने की आवश्यकता होती है। मतलब जो चट्टानें हमारे टूट के आ रही हैं उनको अगर एक जगह से अगर नालिकों को बंद कर दिया जाए तो वहाँ पे जो है हमारी जो प्रबंध है वो अच्छे तरीके से जो है हमारी मिट्टी सुरक्षित रहेगी जो है। फिर मृदा संरक्षण उपायों जैसे कंटूर फोयरिंग, चेक डैमिंग, गली प्लमिंग आदि का उपयोग गड्ढों के प्रबंधन के लिए किया जा सकता है। मतलब कहने का अर्थ यह है कि मृदा अगर हमें संरक्षित करना है तो जो कंटूर बीज से जो खेती हो रही है उसके विपरीत ही सारी चीज़ों को अगर रखा गया जो है तो हमारी जो मिट्टी है वो हमेशा संरक्षित रहेगी जो है। ठीक है, उसके बाद इसके विस्तार को रोकने के लिए सक्रिय नालों से बहते पानी को मोड़ना महत्वपूर्ण होता है। झाग सहित या उसके बिना लहरदार ऊपरी भूमि पर उतार चढ़ाव वाली प्रकृति की भूमि है जो एवी वन से क्षरण की ओर अग्रसर है। इसमें स्क्रब कवर को भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। ऐसी भूमि में तीन से दस जो है ढलान के साथ साथ स्थलाकृतिक रूप से ऊंचे स्थानों पर स्थिर होती है, जिसमें अक्सर सपाट शीर्ष दिखाई देते हैं, जैसे कि बलुआ पत्थर, लेटराइट और बेसिलिटिक पठारी क्षेत्रों के मामले में कोमल शीर्ष और हल्के माध्यम ढलान के साथ होता है जो है। मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों जो है कि जो हमारे झाग है, जो हमारे नदियों की लहर हैं, अगर उसे जो है विपरीत अवस्था में अगर रखा जाएगा जो है, तो जो हमारी मिट्टी है जो है वो कहीं दूसरी जगह स्थानांतरित नहीं होगी। वो मिट्टी दूसरी जब विपरीत दशा में चलेगी जो है तो वो एक ही जगह जो है स्थिर होगा। फिर वो मिट्टी जो है क्या कहते हैं हमारे कृषि के लिए बहुत ही अच्छी उपयोगी होगी, क्योंकि ये कहा गया है कि जलोढ़ मृदा जो कई नदियों या कई जगहों से हो के अगर समुद्री तटों या नदियों के तटों पे जो इकट्ठा होता है, मिट्टी जो जमती है, वो सबसे उपजाऊ मृदा होती है जो है, क्योंकि वो जो है कई जगह से हो के कई न्यूट्रिएंट को इकट्ठा करते हैं, पोषक तत्वों को इकट्ठा करते हैं, जिससे वो मिट्टी बहुत ही क्या कहते हैं अच्छी मानी जाती है जो है। ठीक है, आगे चलते हैं। जैसे प्रबंध जो है, जो अकृषि वालों का जो है, जो अकृषि योग्य होती है, उसका हम बता रहे हैं आपको छात्रों जो है, झाड़ियों वाली भूमि जो समतल शीर्ष वाली लहरदार ऊंची भूमि पर कब्जा कर रही हैं, जो कुछ बारहमासी प्रजातियां लगाकर संभावित बुकलैंड में परिवर्तित किया जा रहा है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो भी हमारी अकृषि योग्य मिट्टी है उसे जो है अगर हमें अगर झाड़ियों के द्वारा भूमि को समतल करके जो है उसके शीर्ष को समतल करके जो है हम किसी भी फसल को उगा सकते हैं और उसमें अच्छी उपज प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। झाड़ीदार भूमि का उपयोग कटाव के रूप में किया जा सकता है। अत्यधिक जांच के लिए एक सुरक्षा कवच के रूप में ऐसे रखरखाव की थोड़ी पूंजी की आवश्यकता होती है जो है। फिर उसके बाद सतही जल भराव और दलदली भूमि जो है, यह वह भूमि है जहां जल स्तर सतह उसके निकट होता है तथा वर्षा के अधिकांश समय तक जल जमा रहता है जो है, जिसे हम दलदली भूमि कहते हैं। वो भी भूमि हमारी जो है एक तरीके से जो है आ, क्या कहते हैं बंजर की ओर अग्रसर रहता है या वो भूमि खराब हो जाती है। फिर उसके बाद जल भराव उपमृदा जल स्तर के बढ़ने के कारण होता है और ऐसा लगभग सभी अतिसिंचित क्षेत्रों में ये पाया जाता है छात्रों जो है। ठीक है, फिर उसके बाद यह समस्या आमतौर पर नहर सिंचाई वाले क्षेत्रों में देखी जा रही है, जहां नहरों से पानी के रिसाव के कारण उपमिट्टी पानी से संतृप्त हो जाती है और वह एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है जो है। फिर उसके बाद दलदल वह भूमि है जो अस्थायी रूप से समय समय पर होती है, पानी से घिरा हुआ है, वनस्पति द्वारा इसकी विशेषता है, घास और नरकट शामिल होते हैं दलदली भूमियों में जो है, ठीक है। फिर पानी की लवणता के आधार पर दलदलों को खारे, खारे और ताजे पानी की श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है, जो जल भराव के अवधि के आधार पर दो उपवर्ग हैं। जो पहला हमारा है अस्थायी रूप से जल जमाव होना, फिर दूसरा जो है मौसमी जल जमाव, मतलब मौसमी जो है जो मौसम के अकॉर्डिंग जो बारिश होती है उसका जो जल जो जमाव होता है उसके द्वारा हमारी मिट्टी जो है दलदली हो जाती है, जो कि अकृषि योग्य होती है मिट्टी जो है, ठीक है। फिर उसके बाद अस्थायी रूप से जल जमाव वाले क्षेत्रों वे होते हैं जहां वर्षा के अधिकांश समय जल जमाव की स्थिरता बनी रहती है। ये क्षेत्र ज़्यादातर निचली इलाकों में स्थित हैं, जिनमें नहरों, नदी के किनारों, तटीय अंतर्देशीय क्षेत्रों आदि के अवधेय में आधारित हैं जो है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारी दलदली भूमि है वो ज़्यादातर जो है निचली क्षेत्रों में जहाँ पे पानी इकट्ठा होता है वहाँ पे इस प्रकार की भूमि पाई जाती है जो है, ठीक है। आगे चलते हैं। मौसमी जो है, मौसमी जल जमाव वाले क्षेत्र वे हैं जहां आमतौर पर मानसून अवधि के दौरान जल जमाव की स्थिति बनी रहती है। ये जमीनें ज़्यादातर जल निकासी की भीड़ से जुड़े मैदानी इलाकों में स्थित होते हैं जो है, ठीक है। अब इसका हम प्रबंधन कैसे करेंगे? अतिरिक्त पानी की निकासी, लवणता कम करना, मिट्टी की उचित देखभाल करना, रोपण कार्यों के लिए कार्यक्रम में बदलाव और वनीकरण करना, उपयुक्त प्रजातियों का चयन करना, मेड़ों पर पेड़ लगाने से भी जल भराव के प्रतिकूल प्रभाव को कम किया जा सकता है जो है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि अगर हमें दलदली भूमि को अगर सुधारना है तो वहाँ पे हमें पानी की निकासी अच्छी देना पड़ेगा, लवणता को कम करना पड़ेगा, उसके बाद मिट्टी की उचित देखभाल करना पड़ेगा, फिर वहाँ पे रोपण कार्यक्रम किए जाएंगे, वनीकरण किए जाएंगे, फिर मेड़ों पर पौधों को लगाया जाएगा, जिसके द्वारा जो है हमारी दलदली भूमि जो है एक तरीके से अच्छी मिट्टी में जो है परिवर्तित होगी जो है, जो कृषि योग के लिए, कृषि कार्य के लिए जो है वो बहुत ही अच्छी साबित होती है। क्योंकि जो दलदली भूमि को अगर सुधार के अगर उसमें फसल बोई जाए तो वहाँ पे उस फसल का उत्पादन बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। आगे चलते हैं।
इन क्षेत्रों का वनीकरण काफ़ी आर्थिक महत्व का हो सकता है। इन भूमियों का उपयोग पैरा, नेपियर और गिनी जैसी घास उगाने के लिए भी किया जा सकता है। दलदली क्षेत्र में इन्हें लाभदायक मछली टैंकों में परिवर्तित करके ग्रामीण के आर्थिक लाभ के लिए प्रभावी ढंग से उपयोग करने की अपार संभावनाएं होती हैं जो है। फिर स्थानांतरित खेती, स्थानांतरित खेती जंगली वनस्पति पहाड़ी ढलानों पर फसल उगाने जलाने की विधि द्वारा एक पारंपरिक प्रथा है। ऐसी भूमि चक्रीय भूमि उपयोग का परिणाम है जिसमें फसलों को उगाने के लिए पेड़ों की कटाई और वन क्षेत्रों को जलाना शामिल है। इससे बड़े पैमाने पर मिट्टी की क्षति हुई है, जिससे भूमि की निम्नीकरण हुआ है और पूर्व में इसके परिणाम बहुत ही क्या कहते हैं, क्या कहते बेकार तरीके से इन्वॉल्व हुआ है, मतलब शामिल हुआ है छात्रों जो है, ठीक है। फिर इसका प्रबंधन ग्रामीणों के लिए एक शिक्षाप्रद कार्यशाला शुरू करने की अत्यंत आवश्यकता होती है, जिससे हमारे जो आ, किसान, ग्रामीण के किसान हैं, उन्हें जो है जागरूक करने की बहुत ज़रूरत होती है। फिर उसके बाद लोगों को अपनी भूमि स्वामित्व प्रणाली को दोषपूर्ण प्रणाली के बारे में जागरूक करने की भी आवश्यकता होती है, जो कि ये करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर हमारी जो वेस्ट लैंड है, अगर ये प्रबंधन अगर हम नहीं करेंगे जो है, तो धीरे धीरे जो हमारे कृषि योग की भूमि है वो भी धीरे धीरे जो है बंजर होती चली जाएगी जो है। ठीक है छात्रों, यहाँ पे ये टॉपिक समाप्त होता है छात्रों। अगली टॉपिक के साथ हम उपस्थित होंगे। सभी छात्रों को धन्यवाद।